हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे फर्डिनांड होडलर। इनका जन्म 1853 में बर्न के अंदर हुआ और इनकी मृत्यु 1918 के अंदर हुई। हालांकि ये जन्म तो इनका बर्न में हुआ, लेकिन जन्म से ये स्विस थे। होडलर ने आरंभ में यथार्थ शैली के दृश्यों को चित्रित किया। इन्होंने स्विस में वहाँ के लोगों के परिश्रमी लेकिन निराशामय समर्पित जीवन के प्रभावी चित्रण के लिए स्पष्ट सामर्थ्यपूर्ण और कुछ अलंकारिक समतल आकारों को प्रयोग किया। मतलब उन्होंने जो परिश्रमी लोग थे उनको चित्रित किया, लेकिन साथ में जो उनकी निराशाएं थी, उनकी जो आशाएं वो पूरी नहीं कर पा रहे थे, उनको चित्रों में यथार्थवादी शैली में चित्रित करने का और उसके साथ यथार्थ के साथ अलंकारिक शैली में चित्रित करने का प्रयास किया। 1889 में पेरिस की अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी में इनका एक चित्र कुश्तगीरों का जुलूस प्रदर्शित हुआ। इस समय संदेहग्रस्त धर्मनिष्ठा व रहस्यवाद इनकी मानसिक अवस्था को विचलित कर रहे थे और इन पर भी निराशा छाई हुई थी। इसका दर्शन जो है उनके एक चित्र रात के अंदर हमें दिखाई देता है। कुछ समय तक होडलर पेरिस रहे। उनको विश्वास हुआ कि मनुष्य को पुनः आध्यात्मिक आदर्शवाद के ऊपर ध्यान देना चाहिए। अतः यथा यथार्थवाद को उन्होंने यहाँ पे छोड़ा और मनुष्य की मानसिक अवस्था को उन्होंने विषय के रूप में चुना और उनकी भव्य मानव आकृतियों को एक नया रूप प्रदान हुआ। और इस संदर्भ में उनके चित्र हैं जीवन से संशस्त, वंचित आत्माएं, विलियम टेल्स आदि समय के प्रसिद्ध चित्र हैं। इनकी शैली में अलंकारिकता और अभिव्यक्ति को यह प्रमुख महत्व देते थे। हालांकि सौंदर्यात्मक गुणों को पूर्ण विकास नहीं होने के कारण मुंक की अपेक्षा इनकी कला कम प्रेरणादायक रही है। Thank you.